एक जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। वो बहुत ही भूखी थी। वह अपनी भूख मिटाने के लिए खाने की खोज में इधर उधर घूमने लगी। उसने सारा जंगल छान मारा, पर उसे सारे जंगल में भटकने के बाद भी कुछ न मिला। वह गर्मी और भूख से परेशान होकर एक पेड़ के नीचे बैठ गई। अब वह निराश होकर भगवान की ओर देखने लगी। तभी उसको उसी पेड़ की डाल पर एक कौआ बैठा दिखा। उसके मुँह में रोटी का एक टुकड़ा था। उसको खाना मिलने की उम्मीद जगी। कौवे के मुँह में रोटी देखकर उस भूखी लोमड़ी के मुँह में पानी आ गया। वह कौवे से रोटी छीनने का उपाय सोचने लगी। उसे अचानक एक उपाय सूझा और उसने कौवे को कहा, कौआ भैया, तुम बहुत ही सुंदर हो। मैंने तुम्हारी बहुत तारीफ सुनी है, सुना है तुम गाना बहुत अच्छा गाते हो। पर कौवा कुछ नहीं बोला। लेकिन लोमड़ी ने हार नहीं मानी। वो बोली, तुम्हारी मीठी आवाज के सभी दीवाने हैं, क्या मुझे गाना नहीं सुनाओगे? कौआ अपनी तारीफ को सुनकर बहुत खुश हुआ। वह लोमड़ी की मीठी मीठी बातों में आ गया और बिना सोचे समझे उसने गाना गाने के लिए मुँह खोल दिया। उसने जैसे ही अपना मुँह खोला, रोटी का टुकड़ा नीचे गिर गया। रोटी नीचे गिरते ही लोमड़ी ने रोटी पर झपट्टा मारा और रोटी खाकर वहाँ से चली गई। भूखा कौआ लोमड़ी को देखता रह गया और अपने किए पर बहुत पछताया। लेकिन अब पछताने से क्या होना था। चतुर लोमड़ी ने मूर्ख कौवे की मूर्खता का लाभ उठाया और अपना फायदा किया। सीख, इस कहानी से यह सीख मिलती है कि अपनी झूठी तारीफ से हमें बचना चाहिए। कई बार हमें कई ऐसे लोग मिलते हैं जो अपना काम निकालने के लिए हमारी झूठी तारीफ करते हैं। ऐसे लोग सिर्फ अपना काम निकलवाने के लिए ऐसा करते हैं।